उत्तर सरकार अगले तीन महीनों में खाली पड़े लाखों सरकारी पदों पर भर्ती की बड़ी मुहिम शुरू करने जा रही है। करीब तीन लाख पदों पर भर्ती कर अगले साल मार्च तक चयनित युवाओं को नौकरी का नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल शुक्रवार को उच्च अधिकारियों की बैठक में ऐलान किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि अब तक तीन लाख भर्तियां पारदर्शी व निष्पक्ष तरीके से हुई हैं। इसी तरह आगे पारदर्शी तरीके से भर्तियां करवाई जाएं। उन्होंने मुख्य सचिव समेत सभी अपर मुख्य सचिव व प्रमुख सचिवों को एक सप्ताह में खाली पदों का ब्यौरा देने के लिए कहा है। मुख्यमंत्री ने बाद में ट्वीट कर कहा, चयन प्रक्रिया में शुचिता व पारदर्शिता हमारी नीति है और इसे प्रत्येक दशा में सुनिश्चित किया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 21 सितंबर को लोक भवन में अहम बैठक बुलाई। इनमें लोक सेवा आयोग, अधीनस्थ चयन सेवा आयोग, पुलिस भर्ती बोर्ड व अन्य चयन भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष बुलाए गए हैं। गुरुवार को एक मुद्दे पर प्रदेश भर में विरोधी दलों ने आंदोलन किया। इस बीच योगी सरकार ने अपनी भर्ती प्रक्रिया को और तेज करने का निर्णय किया है। 2018 में अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में लगभग पैंतालीस हजार शिक्षकों को मिली नौकरी। दिसंबर 2019 में शुरू हुई उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का मामला कट ऑफ अंक विवाद में न्यायालय ने विचाराधीन है। इसमें लिखित परीक्षा हो चुकी है और लगभग डेढ़ साल बाद मई 2020 में इसका रिजल्ट भी जारी कर दिया गया है। एक लाख छियालीस हजार साठ अभ्यर्थी इसमें सफल हुए, लेकिन अब भी कट ऑफ अंकों को लेकर शिक्षा मित्रों के लिए सैंतीस हजार तीन सौ उनतालीस पदों को होल्ड करने के आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिए हैं। राज्य सरकार ने पुनः विचार याचिका डाली है। धन्यवाद। खबरों में बने रहने के लिए Pragati Media को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।